नमस्कार दोस्तों जै माता दी स्वागत थे आप सबी लोगों का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों भगवान विष्णुजी और दैन्गी देवी माता लक्ष्मी की कृपासे 29 अगस्ट गुरुवार को अज्जा एकातशी की दिन बना दिव्य दुरलब महाशुब सयोग सरवार्त सिद्धी अम्रित सिद्धी योग महालक्ष्मी योग 12 राशियों में से 6 राशियां होंगी करोडपती माला माल जी हां दोस्तों अब भगवान विष्णुजी और पाता लक्ष्मी की कृपासे 12 राशियों में से 6 राशी वालों की किस्मत चमकने वाली है और ये राशी वाले एकाजशी के दिन धन से माला माल होने वाले हैं ये छे राशियां करोड़पती बनने वाली है इन राशी वालों को स्वयम विधाता भी नहीं रोक सकते अब करोड़पती बनने से माला माल बनने से जीहां दोस्तों आपको बता दें हिंदू शास्त्रों के अनुसार हर वरत का अपना महत्व और लाब होता है ऐसा माना जाता है कि वरत रखने से भगवान का दिवय आशिरवाद मिलता है और भगतों पर सुख और समरधी की वर्षा होती है सभी वरतों में एकादशी वरत का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है हर वर्ष 24 एकादशियां होती है अगस्त के महिने में पढ़ने वाली दूसरी एकादशी को अज़ा एकादशी कहते है अज़ा एकादशी साल की 24 एकादशियों में सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण ए दोस्तों आपको बता दे हर साल बादरपद मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथी को अजा एकादशी का वरत रखा जाता है। भगवान विष्णों के साथ साथ मालश्मी की पूजा करना भी इस दिन बहुत शुब माना जाता है। दोस्तों बता दे हर साल बादरपद मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथी का आरंब 29 अगस्त दिन वीरवार की देर रात एक बचकर 19 मिनिट से होगा। और इसका समापन अगले दिन यानि 30 अगस्त दिन शुकरवार को देर रात एक बचकर 37 मिनिट पर होगा। उद्यादिती के अनुसार अज्जा एकादशी 29 अगस्त 2024 को मनाई जाएगी। हिंदू पंचांग के अनुसार अज्जा एकादशी वरत के पारण का समय 30 अगस्त दिन शुकरवार को सुबे 7 बचकर 49 मिनिट से लेकर सुबे के 8 बचकर 31 मिनिट तक रहेगा। इस तरह भक्तों को वरत का पारण करनी की कुल अवधी 42 मिनिट की मिल रही है। जोदिश चास्त्र के अनुसार अज्जा एकादशी के दिन एक साथ बहुत से शुब योग भी बन रहे हैं। इस कारण अज्जा एकादशी का वरत जादा खास रहेगा। इस दिन सिद्धी योग शाम 6 बचकर 18 मिनिट तक रहेगा। इस सिद्धी योग शाम 4 बचकर 49 मिनिट से लेकर 30 अगस्ट की सुबे 6 बचकर 8 मिनिट तक रहेगा। इस सिथी पर भगवान शिव कैलाश पर विराजमान होंगे। हिंदु धरम में अजायकादशी का बहुत अधिक महत्व माना जाता है। ये वरत भगवान विश्णो को प्रसन करने का बहुत अच्छा अवसर माना जाता है। इस दिन भगवान विश्णों की पूजा अर्शना करने और व्रत करने से सादक को सभी प्रकार के पापों से मुक्ती मिल जाती है और मोक्ष की प्राफ्ती होती है। बानिता है कि इस व्रत को करने से अश्रमेद यग्यक के समान पुन्य फल प्राफ्त होता है। ये व्रत ने केवल बहुत एक सुख सम्रधी प्रधान करता है बलकि आध्यात्मिक उनत्ती में भी सहायक होता है। दोस्तों आपको हम बता दे कि इस दिन यानि एकादर्शी के दिन सरवार्त सिद्धी योग, रवी पुष्य योग, अमरित सिद्धी योग, मालक्ष्मी योग का निर्मान हुआ है। जिसमें से बारा राशियों में से कुछ राशी वालों को धनलाव प्राप्ती के योग बन रहे हैं। ये राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं और अब करोडपती बनने से इने कोई नहीं रोक सकता। इन राशी वालों को स्वयम विधाता भी नहीं रोक सकते भगवान विश्णु और माता की लक्ष्मी की कृपा इन पर हो गई है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वे भागिशाली राशियां कौन-कौन सी हैं दोस्तों आजकल की दुनिया में मनिश के लिए पैसा बहुती जरूरी चीज हो गई है बिना पैसे के मनिश कोई भी कार्य करने में समक्ष नहीं हो पाता है यदि किसी भी कार्य की शुरुवात की जाती है तो उसमें धन की आवश्यक्ता जरूर पढ़ती है बिना धन के कोई कार्य संपन होई नहीं पाता हर व्यक्ति चाहता है कि उसके जीवन में धन की कभी भी कुई कमी नहीं हो वह अपना जीवन सुख वयभव के साथ व्यतीत करना चाहता है जिसके लिए वह दिन रात कड़ी मैंद भी करता है जिससे वो बहुत सारा धन अरजित कर सके, परंतु इतनी महनत करने के बावजूद भी मनिश्य को सफलता प्राप्त नहीं हो पाती और वे सोच भी पढ़ जाता है, इतनी महनत करने के बावजूद भी सफलता हासिल क्यों नहीं हो पाई, तो आपकी जानकारी के लिए बता दे कि मनिश्य को मेनत करने के साथ साथ उसकी किस्मत भी उसके साथ होनी चाहिए क्योंकि यदि किस्मत साथ ना दे तो मनिश्य को जीवन में सफलता नहीं मिल पाती और यदि किस्मत साथ दे तो मनिश्य अपनी कम मैनत में ही अपनी इच्छा अनुसार सफरता प्राप्त कर सकता है उसको सभी सुख वैभव की वस्तुएं प्राप्त हो जाती है हिंदु धरम में ग्रह नक्षत्रों और राश्यों को बहुत जादा महत्व दिया जाता है यदि ग्रहों या फिर किसी नक्षत्र पर भी छोटा या बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है तो इसका सीधा असर व्यक्ति के जीवन पर भी देखने को मिलता है कुछ लोगों पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है तो वहीं कुछ लोगों पर इसका बुरा समय के साथ साथ व्यक्ति को इसके जीवन में बहुत से बदलाव देखने को मिलते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राश्यों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिनकी सोई हुई किस्मत अब भगवान श्री हरी विश्णू और मा लक्ष्मी के आशिरवात से चमकने वाली है और इन राशी वालों के जीवन के अच्छे दिनों की शुरुवात होने वाली है जिहां दोस्तों इन खुश नसीब और भागिशाली राश्यों में से बात करी तो पहली राशी की तो पहली राशी है मकर राशी मकर राशी वालों को बता दे कि मा लक्ष्मी और भगवान विश्णू जी आपके उपर बहुत महरबान हो रहे हैं और इनके आशिरवात से आपके जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं भगवान विश्णू और मा लक्ष्मी की कृपाजिष्टी आपके उपर बनी रहेगी जिसकी वज़े से ही आपको जो भी कार्य आप सफलता प्राप्त करनी चाहते हैं वे कार्य आपके लिए सफल होंगे सालों साल से आपके रुके हुए कार्य अब सफलता पूर्वक पूरे होंगे अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वो पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है आप अपने सभी कर्जों से मुक्ति पाने में काम्याब भी रहेंगे आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगी समाज में आपका मान सम्मान बड़ेगा भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपके आर्थिक सिती मजबूत बनी रहेगी प्यापार में अचानक धनलाब होगा और सुख शान्ती का बातावरन आपके घर में बना हुआ रहेगा साथी साथ मक्कर राशी वालों आपके ऊपर भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की क्रिपा सदेव बनी रहेगी हालांकि इस राशी के लोग अपने उग्र सभाव पर थोड़ा सयम रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों इस लिस्ट में अगली राशी की बात करें तो अगली राशी है मेश राशी जिहां दोस्तों मेश राशी वालों को बता दे कि इस समय शुब मासयोंग से मालक्ष्मी और भगवान विश्णू की करिपा से आपको अब लाबदायक समय देखने को मिल सकता है आपके लिए इस समय में अब लाबदायक सितिया बनी हुई है आपके लिए धनलाब के अच्छे योग बनते दिखाई दे रहे हैं आपको अपने भविश्य के लिए जो योजनाएं आपने बनाए रखी है वे योजनाएं सफल होंगी और उन पर अमल करने का समय भी आ गया है उन पर अमल करें सफलता आपके हाथ लगेगी साथी साथ अब आपको कही बड़े फायते देखने को मिलेंगे व्यवसाय के नए रास्ते बनते नजर आएंगे जो व्यक्ति नौकली पेशा वाले हैं उनको पद में उनती मिलेगी और उच अधिकारों का पुरा सयोग प् साथी साथ समाज में मान सम्मान और प्रतिष्टा में व्रिदी होगी साथी साथ संतान प्राप्ति के इच्छुक लोगों को संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा माता पिता का आशिर्वात आपको बड़ी उन्चायों पर लेकर जाएगा इन राशी वालों को मा लक्ष्मी और भगवान विश्णु जी के आशिर्वाद से समय आपके लिए अनुकूल है समय का भरपूर लाब उठाएं दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो खुशनसीब और भागिशाली राशी है कन्या राशी कन्या राशी वालों को बता दे भगवान विश्णु और मालक्षमी के आशिर्वाद से अब इस समय कुश्यों की सौगात लेकर आया है जीहां दोस्तों और ये आपके लिए बहुती लाबदायक समय सिद्ध होगा जीहां दोस्तों परिवार में सुख शान्ती आएगी आपके रुखे हुए समस्तिकार्य अब समय पर पूरे हो जा बहुत प्रसन रहेगा भगवान विश्णु और मालक्षमी की अपार कृपाद रिष्टी आपके ऊपर बनी रहेगी जिसकी वज़े से आपके घर परिवार में खुश्यों का वातावरन रहेगा परिवार में कुछ नई चीजों का आगमन भी हो सकता है जिसकी वज़े से आपके घर परिवार में सुखुशान्ती का वातावरन रहेगा साथी साथ जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफ़ा देखने को मिलेगा नौकरी पेशा लोगों को नौकरी से सम्मेंद को ही बहुत बड़ी खुशकबरी प्राप्त हो सकती है भगव आगिशाली राशी की तो वो है मीन राशी दोस्तों मीन राशी वालों को बता दे भगवान विश्णू और मालक्ष्मी अत्यन्त महरवान हैं अत्यतिक क्रिपा आपके उपर बन रही है मीन राशी वालों भगवान श्री हरी विश्णू और मालक्ष्मी का नाम लेकर कोई कार्य शुरू करेंगे या नया कोई बिजनस शुरू करेंगे आपको उसमें अविश्य ही बड़ी सपलता प्राप्त होगी आपके साथ आप समाजिक रूप से अपनी अलग पैचान बनाने में काम्याब होंगे साथी साथ चात्रों के लिए शिक्षा के शेत्र में प्रगती के योग बन रहे हैं परिवार का पुरा सयोग मिलेगा दामपत्य जीवन सुख में रहेगा जी हाँ दोस्तों कहना गलत नहीं होगा मीन राशी वालों अब आपको वे सभी खुश्यां प्राप्त होंगी जिसके आप हकदार हैं भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपको अब अनेक प्रकार के लाब धनलाब और बड़ी बड़ी सपलताएं प्राप्त होने वाली है दोस्तों अब बात करते हैं अगली खुश्नसीब और भागिशाली राशी की तो हो है कुम्ब राशी कुम्ब राशी वाले लोगों को बता दे कि भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपके लिए बहुत ही शुब महासयूंग का निर्मान हो रह है इन राशी के लोगों के कार्य और विचारों में एकागरता और शान्ती रहेगी आप लगादार सफलता की नए नए किर्दीमान सापित करते हुए अपने अलग पैचान बनाने में सफलता हासिल करेंगे आप अपने मैनज से जो भी कार्य में लगे हुए हैं वे कार्य में भारी धन लाब आपको प्राप्त होगा आप जल्द से जल्द कोई नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं जिससे अपने घर परिवार में खुशियां बनी रहेगी भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की क्रिपा से कुम्बराशी वालों समय आपके लिए बेहत अनुकू इस समय का भरपूर लाब उठाएं दोस्तों भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपकी आर्थिक सिती मजबूत बनी रहेगी और घर परिवार में खुशियां आएंगी बात करें अगली खुशनसीब और भागिशाली राशी की तो हो है तुला राशी जी ह जिसकी वज़े से आपको अत्यंत भारी धन लाब प्राप्ती होने की संभावना है साती साथ इस राशी के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में व्रिदी होगी जो लोग नोकरी करते हैं उनको पधमे तरकी मिलेगी और साती साथ वेतन व्रिदी के भी योग हैं जो आपको इस समय सफलता अविश्य ही प्राप्त होगी जीहां दोस्तों इस राशी के लोगों की आय में व्रिदी होगी जो लोग संतान प्राप्ती के इच्छा रखते हैं उनको संतान प्राप्ती का भी तुख अविश्य ही प्राप्त होने वाला है साथी साथ आपका प्रेम जीवन, दामपत्य जीवन, वैवाहिक जीवन बहुती खुश में और आनंद पूर्वक रहने वाला है दोस्तों बता दे भगवान विश्णू और मालक्ष्मी के आशीरवाद से तुलाराशी वालों समय पूर्णता आपके पक्ष में हैं जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे वे कार्य आपका अविश्य ही सफल होगा इस समय का आप भरपूर लाव उठाएं और समय को अपने हाथ से आप ना जाने दें दोस्तों बात करते हैं अगली खुशनसीब और भागेशाली राशी की तो वो है विशव राशी विशव राशी वालों को बता दे भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की विशेश कृपा आपके उपर बनी हुई है आपके लिए बहुत अच्छा समय लेकर आने वाली है आपके मानसमान और प्रतिष्टा में व्रिदी होगी जिसकी वज़े से समाच में आपकी प्रशनसा की जाएगी जियां दोस्तों आपको इस समय नए अवसर की तलाश है तो वो भी अवसर आपको प्राप्त होगा जिसकी वज़े से ही आपकी जो भी कारे करेंगे वे सफल होते चले जाएंगे आयके सादनों में व्रिदी होगी साथी साथ यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वो योजना भी आपकी अविश्य सफल होगी प्रिशव राशी वाले लोगों को धनलाब के लिए अनेकों अवसर प्राप्त भी होने वाले हैं यूं कहें कि धनलाब प्राप्ती भी आपके लिए धनलाब प्राप्ती के अनेक योग बन रहे हैं स्वयम मा लक्ष्मी और भगवान विश्णुजी के आशीरवात से इस समय आपके लिए अनुकूल है आप लोगों को बता दे आपके परिवार में कुष्णमा माहोल रहेगा साथी साथ कारोबार में व्रिधी होगी सामाजिक शेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी अचानक से धन प्राप्ति आपको होने वाली है जिससे आपकी आर्थिक सिती मजबूत होगी दोस्तों बात करते हैं अगली कुष्णसीब और भागेशाली राशी की तो हो है व्रिष्चक राशी रिष्चक राशी वाले लोगों को बता दे भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपको कोई शुब संदेश मिलने के योग बन रहे हैं आपके द्वारा की गई मैनत का आपको अविश्य ही फाइदा प्राप्त होगा आर्थिक सिती पहले से बहतर होगी आपके रुके हुए कारे सफलता पूर्वक पूरे होगे दोस्तों के साथ मेल जोल बड़ेगा साथी साथ इस राशी के व्यक्तियों को परिवार और जिवन साथी का पूरा सयोग भी प्राप्त होने वाला है आपकी मदुरवानी की वज़े से आपकी सभी अटके हुए कार्य सफलता पूर्वक पूरे होंगे भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की अपार कृपा आपके उपर बन रही है जिसकी वज़े से आपकी धन सम्मेंधित सभी परिस्तित्या दूर होंगी जो भी आपके रुके कार्य है वे अब सभलता पूर्वक पूरे होंगे विश्चेक राशी वालो मालक्ष्मी और भगवान विश्नु जी के आशिरवात से अब आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको अविश्य ही सभलता प्राप्त होगी समय आपके लिए अनुकूल है समय का भरपूर लाब उठाएं दोस्तों ये थी वो खुशनसीब और भागेशारी राशिया जिसको भगवान विश्नु और मालश्मी के आशिरवाद से अब वो बहुत बड़ी खुशकब्रियां प्राप्त होने वाली है यूँ कहें कि ये राशिवाले माला माल होने वाले हैं इनको अनेक प्रकार के लाब दनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताएं भगवान विश्नु और मालश्मी के आशिरवाद से अविश्य ही प्राप्त होने वाली हैं जिसे इन राशिवालों का जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों भगवान विश्णू और मालक्ष्मी का अशिर्वार आपको प्राप्त हो सची दिल से कमेंट बॉक्स में जै मालक्ष्मी जै श्री विश्णू अविश्य लिखें और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें धन्यवाद अशियो